Hello students, welcome to the pnt coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले हैं molecular layer method for the measurement of size of molecule of oleic acid. Okay student, समझते हैं कि क्या है एग्जैक्टली इसका मतलब। एग्जैक्टली क्या होता है स्टूडेंट्स कि जो मोलेक्यूल्स हैं वो बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं। ओके, तो अगर हमको उस छोटे से मोलेक्यूल की साइज को डिटरमाइन करना है तो किस तरीके से करेंगे? तो यहाँ पे एक मेथड आती है जिसको हम बोलते हैं molecular layer method, या इसी को कई लोग बोलते हैं oleic acid method. ओके, तो सबसे पहले समझते हैं कि oleic acid क्या होता है। oleic acid जो है एग्जैक्टली ये एक सोपी लिक्विड होता है। ओके, सोपी लिक्विड होता है एंड उसको जो है प्रिपेयर किया जाता है कैसे oleic acid को, कि उस सोपी लिक्विड को हम लोग क्या करते हैं, उस oleic acid को एल्कोहल में मिलाते हैं। ओके, एल्कोहल में डालते हैं। मान लेते हैं हम वन क्यूबिक सेंटीमीटर, या आप ऐसे बोल सकते हो वन वॉल्यूम अगर हम ले रहे हैं, वन यूनिट वॉल्यूम, उसको मिला रहे हैं ट्वेंटी यूनिट ऑफ एल्कोहल के अंदर। ओके, तो अब ट्वेंटी यूनिट वॉल्यूम हमको मिल चुका है, जिसके अंदर वन यूनिट वॉल्यूम जो है वो क्या है, that is what oleic acid, right. अब वो जो हमारे पास ट्वेंटी अवेलेबल है, ट्वेंटी यूनिट वॉल्यूम जो है अवेलेबल है उस सॉल्यूशन का, उसमें से वापस से हम वन यूनिट वॉल्यूम लेते हैं, यानी कि वन क्यूबिक सेंटीमीटर लेते हैं सैंपल, एंड उसको अगेन मिलाते हैं डाइल्यूट करने के लिए, किसमें, again twenty unit of volume of alcohol में, राइट। तो यहाँ पे देख रहे हैं आप कितना हमने उसको क्या किए, हमने उसको किए हैं डाइल्यूट, राइट। अब यहाँ पे एक बात आती है कि हमने यहाँ पे oleic acid ही क्यों लिया है, तो वो प्रॉपर्टी मैं आपको समझाता हूँ, डोंट वरी, आप जब एंड तक जाएंगे तो आपको वीडियो पूरी क्लियर हो जाएगी स्टूडेंट्स। ओके, oleic acid ही क्यों लिए उसके लिए मैं आपको एक एग्जांपल समझाता हूँ। ओके, मान लेते हैं स्टूडेंट्स मैंने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे मैंने रेत लिया, सैंड, सैंड लिया बहुत सारी, उसको ड्रॉप कर रहा हूँ, नीचे फेंक रहा हूँ, समझना इस चीज़ को। जब मैं इस रेत को फेंकता हूँ तो रेत कैसे जमा होती है, इस टाइप से जमा होती है स्टूडेंट्स। यानी कि पहले आपको बहुत सारे मॉलिक्यूल मिलेंगे, फिर उसके ऊपर थोड़े से कम वॉल्यूम, कम वॉल्यूम, कम वॉल्यूम, एंड आपको इस शेप में मिलता है। इतना क्लियर है। अब अगर मैं यहाँ पे ऑयल या वाटर की बात करूँ, आप ऑयल लीजिए, वाटर लीजिए, कुछ भी लीजिए, आप यहाँ पे एक वेसल लिए, बर्तन लिए, एंड जब आप इस ऑयल या वाटर की ड्रॉप को जब इसके अंदर फेंकते हैं, गिराते हैं आई मीन, तो क्या होता है यहाँ पे सिंपली ये जो ऑयल है वो इस तरीके से जमा नहीं होता है, वो क्या है, पूरी फैल जाता है, राइट। क्या होता है, वो पूरा फैल जाता है। फैलने का मतलब ये है कि ये जो है वन मोलेक्यूल थिकनेस देता है। वन मोलेक्यूल थिकनेस मतलब कि एक ही लेयर में आप जितना बड़ा बर्तन लेंगे वो पूरे बर्तन में जो उसकी लेयर फैल जाएगी, उसको बोलते हैं वन मोलेक्यूलर थिकनेस। यानी कि सब जगह आपको एक एक मोलेक्यूल ही दिखेगा फैलने के बाद। जैसे यहाँ पे कैसे मान लीजिए पहले सेवन मोलेक्यूल, फिर सिक्स, फाइव, फोर, थ्री, इस टाइप से नियरली आपको मिलता है, राइट। पर यहाँ पे आपको वन मोलेक्यूल ही मिलेंगे पूरी जगह, अगर आपने बहुत बड़ा वेसल लिए हैं तो।
तो oleic acid का जो है प्रॉपर्टी है ना, वो भी इसी टाइप से है कि वो पूरे जगह फैल जाता है एक वन molecular layer में। इतना क्लियर है, इसलिए हमने यहाँ पे oleic acid लिए हैं। अब स्टूडेंट्स मैं आपको बता रहा हूँ क्या है कि हम इस oleic acid के मॉलिक्यूल की साइज को इजीली पता कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं, क्योंकि इस oleic acid का एक फीचर है कि वो वन molecular layer हमको देता है। तो कैसे एक मॉलिक्यूल का हम साइज पता करते हैं, चलिए उसको समझते हैं। ये जस्ट मैंने जो अभी तक समझाया ना, ये एक बैकग्राउंड था जिससे आपके टॉपिक क्लियर हो जाएगा। ओके, तो अभी हम एकदम फ्रेश स्टार्ट कर रहे हैं, चलिए समझते हैं। सो बेसिकली ये जो मेथड है that is molecular layer method, ये एक प्रैक्टिकल मेथड है जिसके थ्रू हम किसी भी एक लिक्विड के मॉलिक्यूल की साइज का पता कर सकते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे जो हम मॉलिक्यूल ले रहे हैं वो एक लिक्विड का मॉलिक्यूल ले रहे हैं जिसका हमको साइज पता करना है। ओके, सो बेसिकली स्टूडेंट्स इसके पीछे का आइडिया ये है कि हम यहाँ पे वाटर के ऊपर उस लिक्विड के लेयर बनाने वाले हैं, यानी जो लेयर होगी वो वन मॉलिक्यूल थिकनेस की होगी, जो कि अभी हमने आपको बताए थे। क्लियर है? यानी कि हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, जिस लिक्विड के मॉलिक्यूल की हमको साइज पता करनी है उसका एक सॉल्यूशन बनाएंगे, उस, उस लिक्विड को क्या करेंगे हम लोग, ड्रॉप करेंगे वाटर के ऊपर, तो वाटर के ऊपर क्या होगा, वो एक लेयर बना देगा, यानी लेयर कैसे होगी, वन मॉलिक्यूल थिकनेस की होगी। इतना क्लियर है? इतना क्लियर है तो आगे देखते हैं। यहाँ पे oleic acid क्या है, एक सोपी लिक्विड है, यानी जो एसिड होता है, जो इसके मॉलिक्यूल्स की साइज की बात करूं तो इस oleic acid के मॉलिक्यूल की साइज कैसी होती है, बड़ी होती है। तो सबसे पहले क्या करते हैं इस पूरी मेथड के लिए स्टूडेंट, सबसे पहले हम करते हैं कि हम सॉल्यूशन बनाते हैं। सॉल्यूशन कैसे बनाते हैं, oleic acid का सॉल्यूशन। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, जो कॉन्सेंट्रेशन है oleic acid का उसको तैयार करते हैं एल्कोहल में मिला करके। अभी कैसे मिलाएंगे, मान रहे हैं कि हम one cubic centimetre oleic acid लिए हैं, उसको मिला करके एक नया जो सॉल्यूशन बन रहा है, एंड उसको जब मिला रहे हैं तो किसमें मिला रहे हैं हम लोग, एल्कोहल में डिसॉल्व कर रहे हैं, राइट। तो ओवरऑल जो हमको नया सॉल्यूशन मिल रहा है वो कितना है, ट्वेंटी क्यूबिक सेंटीमीटर है। ओके, अब हमने क्या किए, वापस से इस ट्वेंटी क्यूबिक सेंटीमीटर में से हमने वापस से वन क्यूबिक सेंटीमीटर क्या लिए, सॉल्यूशन लिए, यानी कि उसमें oleic acid होगा, एंड उसको वापस से डाले किसके अंदर, twenty cubic centimetre of the alcohol. Okay, तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं जो कॉन्सेंट्रेशन है oleic acid का उस सॉल्यूशन का, जहां पे हमने उसको डाइल्यूट किए हैं, वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा one upon twenty into twenty, क्योंकि पहले बार में उस ट्वेंटी का वन पार्ट है, यानी कि वन अपॉन ट्वेंटी, और वापस से उसमें से हमने वन अपॉन ट्वेंटी बनाए, तो one upon twenty into one upon twenty कितना हो जाएगा, one upon four hundred cubic centimetre. ये क्या हो गया, ये हो गया उस oleic acid का कॉन्सेंट्रेशन। ओके, इतना क्लियर है स्टूडेंट्स। अब यहाँ पे इसके आगे समझने के लिए अब आपको क्या करना पड़ेगा स्टूडेंट्स, आप सोचिए अगर आपके पास एक वेसल है, आपके पास ये क्या है, वेसल है, आपने बोले कि पानी के ऊपर, वाटर के ऊपर हम एक लेयर बना लेंगे, राइट, उस लिक्विड की। अब मेरे को बताइए, आपने ये पानी यानी कि वाटर भर के रखे, अब जैसे ही आप ये सॉल्यूशन को ऊपर से फेंकेंगे और ये फैलेगा इस वाटर के लेयर पे, आपको दिखेगा क्या? आप जज कर पाएंगे क्या? ऑब्वियसली कम चांसेस है ना, क्योंकि एक पानी यानी कि एक लिक्विड के ऊपर दूसरा लिक्विड फैल रहा है, स्प्रेड हो रहा है, आप इसको कैसे जज करेंगे? आप जज कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते। ओके, तो अब इसको जज कैसे करेंगे? I am telling you. उसके लिए क्या करेंगे, हम यहाँ पे एक पाउडर डाल देंगे कोई भी, ठीक है। मैंने क्या किया, पाउडर डाल दिया। अब देखिए ऊपर से जब मैं देख रहा हूं तो ये वेसल कैसा है, मान लेते हैं एक सिलेंड्रिकल शेप है। यहाँ पे जो है वो जो हमने पाउडर बिछा दिए, वो पाउडर जो है मैं इसको शेड करता हूँ, ये पाउडर हो गया, ये क्या हो गया, अब पाउडर आ गया है। समझ रहे इस चीज़ को। अब क्या होगा, जैसे ही मैंने एक उस सॉल्यूशन की लिक्विड डाला, ओके, तो होगा क्या, जैसे ही लिक्विड डाला तो लिक्विड फैलना शुरू होगा, तो एक कंडीशन पे ये जो पाउडर है हट जाएगा। यानी कि जैसे अगर मैंने यहाँ पे सपोज कीजिए वो लिक्विड्स के सॉल्यूशन की जो ड्रॉप मैंने अगर फॉल किया, गिराया इसके ऊपर, तो यहाँ से जो ये फैलना शुरू हो जाएगा। यानी कि अब ये जो आपको पाउडर दिख रहा है वो कॉर्नर तक ही दिखेगा एंड बाकी आपको यहाँ पे एक लेयर दिखेगी और वाटर के टाइप की दिखेगी क्योंकि इसके नीचे पानी है तो लिक्विड तो लिक्विड ही रहेगा। यानी कि आप इस चीज़ को समझिए स्टूडेंट्स कि हमारे पास एक वेसल था, ओके, मैं आपको टॉप व्यू दिखा रहा हूँ, पहले पूरा पाउडर था एंड जैसे ही उस लिक्विड का सॉल्यूशन मैंने यहाँ ड्रॉप किया तो जैसे यहाँ पे आया तो पूरे पाउडर की लेयर जो है बाजू में हट जाएगी, हटते जाएगी एंड ये जो लिक्विड के सॉल्यूशन की जो ड्रॉप थी वो फैलते जाएगी, तो फैल के इतनी बड़ी हो गई। तो ये जो हमको लेयर मिली है इसको हम बोलते हैं वन molecular layer की थिकनेस है। इतना क्लियर है। तो अब जो है आगे पूरा कंसेप्ट जो है वो इसी पे बेस्ड है, चलिए अब समझते हैं। अब सीधी सी बात है स्टूडेंट्स, यहाँ पे जरूरी है कि एक ड्रॉप में काम हो जाएगा, हो सकता है बहुत सारी ड्रॉप लगे। तो हम यहाँ पे मान रहे हैं कि हमने कितनी ड्रॉप वहां पे उस पाउडर के ऊपर डाले हैं, तो ये आंसर होगा कि हमने मान रहे हैं कि एन ड्रॉप्स ऑफ इस सॉल्यूशन की जो है वो हम पोर कर रहे हैं, डाल रहे हैं उस वाटर के सरफेस के ऊपर, ओके। एंड ये जो वेसल है वो बहुत बड़ा चौड़ा वेसल है, ओके। तो इस कंडीशन में क्या होगा, एक फिल्म बन जाएगी जो कि फैल जाएगी उस वाटर के ऊपर, राइट। इतना क्लियर हो गया स्टूडेंट्स। एंड ये जो फिल्म होगी वो बहुत ही पतली होगी। क्यों ऐसे होगी? क्योंकि यहाँ पे जो है ये oleic acid की लेयर जो है वो वन molecular layer होती है एंड यहाँ पे जो एल्कोहल है वो इवेपोरेट हो जाएगा। कैसे बोल सकते हैं आप इवेपोरेट हो जाएगा? क्योंकि एल्कोहल की प्रॉपर्टी है इवेपोरेशन की। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे जो भी लेयर बन रही है वो लेयर किसकी होगी? That would be the oleic acid. इतना क्लियर है स्टूडेंट्स। तो इस तरीके से जो बहुत ही पतली एक फिल्म बनी है हमको oleic acid की मिल जाएगी वाटर सरफेस के ऊपर, ओके। अब हम क्या करेंगे, जिस oleic acid की हमको लेयर मिल गई है, हम अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट्स का या ग्राफ का यूज करके क्या कर लेंगे, उस फिल्म का एरिया मेजर कर लेंगे, ओके। इतना क्लियर है। तो बेसिकली क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, यहाँ पे जो एन ड्रॉप्स का जो वॉल्यूम होगा वो कितना होगा। तो अब यहाँ पे हम लेट कर रहे हैं कि एक ड्रॉप का जो वॉल्यूम है वो कितना है, वी है। हमने लेट किए हैं, क्या लेट किए हैं कि एक ड्रॉप का जो वॉल्यूम है वो है कैपिटल वी। तो एन ड्रॉप्स का वॉल्यूम कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा N into V cubic centimetre होगा ना स्टूडेंट्स। अब यहाँ पे एक चीज समझिए, उस एक ड्रॉप के सॉल्यूशन में आप एक ड्रॉप बोलिए या फिर उस पूरे वॉल्यूम में। अब यहाँ पे देखिए आपने जो फॉल किए हैं, आपने जो गिराए हैं उस वाटर सरफेस के ऊपर, वो क्या है, आपने सॉल्यूशन ड्रॉप किए हैं, एन ड्रॉप ऑफ सॉल्यूशन। पर वो एन ड्रॉप पूरा जो सॉल्यूशन है वो पूरा का पूरा oleic acid नहीं है। oleic acid कितना है वहां पे, oleic acid है एक ड्रॉप में one upon four hundred. Okay, पूरे वॉल्यूम का जितना भी सॉल्यूशन है, उस सॉल्यूशन का जितना भी वॉल्यूम है, जितना भी सॉल्यूशन है, उसका one upon four hundred part जो है हमको मिलता है oleic acid. ओके, समझिए। तो अब यहाँ पे टोटल वॉल्यूम कितना है, एन इंटू वी, तो इसका one upon four hundred part ही क्या होगा, हमको मिल जाएगा oleic acid. यानी कि वॉल्यूम ऑफ oleic acid जो होगी वो कितनी होगी एन ड्रॉप्स का, N into V upon four hundred cubic centimetre. यही होगा ना स्टूडेंट्स। तो इस चीज को समझिए। अब यहाँ पे हमको मिल चुका है कि जो oleic acid का जो वॉल्यूम है वो कितना है, N into V upon four hundred cubic centimetre, that is fine. अब देखिए हमको उस thin layer of the oleic acid का एरिया मिल चुका है। अगर उस एरिया के बेस पे भी मैं फाइंड करना चाहूँ, वॉल्यूम फाइंड करना है उस oleic acid की जो थिन लेयर है वो कैसे निकालेंगे, तो वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है that is what area into thickness या फिर हाइट बोल सकते हैं आप। तो यहाँ पे हमको जो वॉल्यूम मिल रहा है oleic acid का दो पॉइंट ऑफ से मिल रहा है, एक area into that is height, height को माना गया कितना, टी सेंटीमीटर, थिकनेस को, थिकनेस के लिए टी है तो टी लिया गया है, T centimetre is the thickness of the what, oleic acid की जो मोनो लेयर है या फिर आप बोल सकते हैं सिंगल मोलेक्यूल जो लेयर है वो मिल चुकी है। ओके, तो यहाँ पे एरिया इनटू हाइट कितनी हो जाएगी, A into T equal to, ये वॉल्यूम किसका है, ये वॉल्यूम है oleic acid का। ऐसे ही हमने वॉल्यूम ऑफ oleic acid निकाले थे यहाँ से इस फॉर्मूले से N V upon four hundred, तो दोनों कैसे हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। तो यहाँ से हम जो थिकनेस निकाल सकते हैं किसकी, उस oleic acid की लेयर की। क्लियर है। तो टी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, N V upon A into four hundred, यानी कि फोर हंड्रेड ए। तो इस तरीके से अगर स्टूडेंट्स हम यहाँ पे देख रहे हैं कि अगर हम थिकनेस निकाल सकते हैं उस oleic acid की फिल्म की जो कि वाटर के सरफेस के ऊपर फैल गई है, स्ट्रेच हो गई है, तो उस कंडीशन पे तो हम उस लिक्विड के मोलेक्यूल की साइज इजीली पता कर सकते हैं। एंड जो ये हमको थिकनेस मिलने वाली है उसकी value nearly ten to the power of minus nine metre होगी, यानी कि आप सोच सकते हैं कितनी छोटी है। उसको हम जो है नेक्ड आई से नहीं देख सकते हैं, खुली आंखों से हमको नहीं दिखता है, मोलेक्यूल इतने छोटे होते हैं, राइट। तो आपको एक चीज समझ में आनी चाहिए कि किस तरीके से हम थिकनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से एंड उस मॉलिक्यूल के साइज को पता कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है? आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला है, नॉलेज मिला, तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।